हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। आज हम कक्षा दस का त्रिकोणमिति का प्रश्नावली नंबर जो आठ डी का सीरीज चला रहे हैं, उसका ये क्वेश्चन नंबर बारह है। इसके पहले एक से लेकर ग्यारह तक क्वेश्चन आपको कंप्लीट किए करवा दिया गया है। ये आपके सामने क्वेश्चन नंबर बारह का एक क्वेश्चन है और इसको आपको प्रूव करना है कि sine theta plus cos theta का whole square plus sine theta minus cos theta का whole square equal to two, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को आपको प्रूव करना है कि ये दोनों पक्ष आपस में बराबर होते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम क्या करते हैं कि इसका लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं, तो इसका सॉल्यूशन करते हैं। इसमें हम क्या करते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड को लेकर चलते हैं, पहले क्वेश्चन को लिखते हैं। आपके सामने क्वेश्चन है कि sine theta plus cos theta का होल स्क्वायर, ठीक है फ्रेंड, प्लस कोष्ट में sine theta minus cos theta का होल स्क्वायर। फ्रेंड्स आपको दो लाना है तो इसका आपको पहले विस्तार करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स आपको ये फार्मूला पता होना चाहिए कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला आपको याद होना चाहिए। ये सवाल लगाते समय तो फार्मूला लिख देते हैं A square plus B square plus two A B, ये तो फार्मूला होता है। इसी फार्मूले पे इसका आपको विस्तार करना है। तो फ्रेंड्स आपके सामने ये यहाँ पे ए मानिए इसको, ये बी, यानी कि ए का स्क्वायर मतलब sine square theta plus cos square theta plus two A B, यानी two into sine theta into cos theta. यहाँ प्लस का चिन्ह है तो प्लस का दीजिए, फिर इसके बाद इसका विस्तार कीजिए, sine theta minus cos theta का होल स्क्वायर। बस अंतर क्या है, यही फार्मूला है, बस यहाँ पे जब माइनस है तो यहाँ पे माइनस लेना और फार्मूला यही लगता है। तो इसका विस्तार कीजिए, यानी कि sine square theta plus cos square theta और प्लस टू ए बी, यानी two into sine theta into cos theta, ये तो फार्मूला। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब क्या करना है कि यहाँ पे इसको माइनस लेना है, ठीक है, इसलिए कि यहाँ पे जब माइनस है तो यहाँ पे इसको माइनस लेते हैं। और फ्रेंड्स इसको ध्यान से देखिए, ये तो इतना को देखिए, इतना, ठीक है, यह क्या है कि sine square theta plus cos square theta, तो साइन स्क्वायर थीटा, यहाँ पे थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं पहले कि sine square theta plus cos square theta का मान कितना होता है, इसका मान एक होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे देखिए प्लस टू साइन थीटा और यहाँ पे देखिए माइनस टू साइन थीटा, तो ये आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। ठीक है, और इसके जगह कितना होगा, sine square theta plus cos square theta के जगह एक होगा, तो यहाँ पे एक लिख दीजिए, तो एक एक कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, एक एक दो होगा। तो फ्रेंड्स यही आपको सिद्ध करना था। ये क्वेश्चन है कि sine theta plus cos theta का whole square plus sine theta minus cos theta का होल स्क्वायर इक्वल टू दो, जो कि हम यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड को जब सॉल्व किए तो हमारा दो आ गया। तो यहाँ पे आप आंसर लिखिए, इसका क्या लिखेंगे, आंसर बस यही लिखना है कि लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका आंसर लिखिए left hand side equal to right hand side. ये आपका प्रूव हो गया, ये आपका क्वेश्चन प्रूव हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को भी देखते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये बारह क्वेश्चन का बी है कि वन माइनस कास थीटा और अगले क्वेश्चन में वन प्लस कास थीटा और अगले क्वेश्चन में one plus cot square theta equal to कितना लाना है, वन सिद्ध करना है। यानी कि यहाँ पे भी वही काम करना, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल दिखाना है। तो यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं, यहाँ पे क्या करेंगे कि लेफ्ट हैंड साइड ही लेके चलेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखते हैं लेफ्ट हैंड साइड और यहाँ पे क्वेश्चन को लिखते हैं। क्वेश्चन क्या आपके सामने कि वन माइनस कास थीटा और अगले कोष्टक में है कि वन प्लस कास थीटा और अगले क्वेश्चन में one plus cot square theta. ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए फ्रेंड्स इसको थोड़ा आप ध्यान से देखिए, वन माइनस कास थीटा लिखा है, वन प्लस कास थीटा, यानी एक कोष्टक में माइनस है एक कोष्टक में प्लस वाला है। आपको फार्मूला कई बार हम बता चुके होंगे, जब एक कोष्टक में प्लस रहता है और एक कोष्टक में माइनस रहता है। देखिए एक बार फार्मूला और लिख देते हैं आपके लिए। एक फार्मूला है कि एक स्क्वायर माइनस, सॉरी दोस्तों, ए माइनस बी एक कोष्टक में लीजिए, एक कोष्टक ए प्लस बी लीजिए, और इसका फार्मूला आपको बनता है क्या कि A square minus B square. देखिए ये फार्मूला आपको कई बार बता चुके होंगे कि जब एक कोष्टक में माइनस होता है, एक कोष्टक में प्लस और गुणा में होता है, तो उसका फार्मूला क्या बन के आपके सामने आता है, A square minus B square. ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे एक बार प्लस एक बार माइनस है, तो इसका फार्मूला आपको क्या बन गया, A square minus B square. या ए स्क्वायर मतलब एक का स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब कास स्क्वायर थीटा। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसको देखिए one plus cot square theta, one plus cot square theta की जगह क्या लिख सकते हैं, तो इसका एक फार्मूला होता है इसका भी कि one plus cot square theta की जगह इसका फार्मूला क्या होता है, यहाँ पे आपको लिख देते हैं फार्मूला कि कोस, कोसेक square theta equal to होता है one plus cot square theta. ये फार्मूला फ्रेंड्स आपको याद होगा तभी आप क्वेश्चन को लगा सकते हैं। ये फार्मूला आपको याद होना चाहिए कि cosec square theta equal to one plus cot square theta होता है। तो यहाँ पे one plus cot square theta लिखा है तो उसके जगह पर क्या लिख सकते हैं हम हैं, उसके जगह पे हम लिख सकते हैं कोसेक स्क्वायर थीटा। देखिए ये कोष्टक में रहेगा, ये कोष्टक, इसमें क्या होगा, कोसेक थीटा। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए फ्रेंड्स आपको पता होगा कि one minus cos square theta, one minus cos square theta पता होगा कितना होता है, वन माइनस कास स्क्वायर जो थीटा होता है उसका मान कितना होता है, साइन स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। सब फार्मूला त्रिकोणमिति का आपको याद होना चाहिए तभी त्रिकोणमिति का आप सवाल लगा सकते हैं। तो ये साइन फार्मूला लिख देते हैं आपके लिए, sine square theta equal to होता है one minus cos square theta, यानी कि जहाँ पे one minus cos square theta लिखा है वहाँ पे आप साइन स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर थीटा और यहाँ पे गुणा का चिन्ह देंगे और कास स्क्वायर थीटा जहाँ पे लिखा है वहाँ पे आप क्या लिख सकते हैं कि one upon sine square theta लिख सकते हैं। देखिए sine square theta sine square एक दूसरे से आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे और आपका बचेगा कितना, एक। यही आपको प्रूव करके लाना था। देखिए वन माइनस कास थीटा, अगले क्वेश्चन में वन प्लस कास थीटा, अगले क्वेश्चन में one plus cot square theta equal to one, जो कि यहाँ पे वन आ गया। तो आप लिख सकते हैं कि left hand side equal to right hand side. यही आपको प्रूव करना था, यही आपका आंसर हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.